दोस्तों, ये जो कूलर आप पीछे देख रहे हैं ये है symphony diet 35T, जो कि 35 लीटर वाटर कैपेसिटी के साथ में आता है। और इस कूलर का मैं तकरीबन 10 दिन से यूज कर रहा हूं और आज के इस वीडियो में आपको सारी जानकारी दूंगा इस कूलर के रिलेटेड, आपको ये कूलर लेना चाहिए या फिर नहीं। सो मेक श्योर वीडियो को अंत तक देखिएगा जरूर। चलिए सबसे पहले बात करते हैं हम इस कूलर की बिल्ड क्वालिटी के बारे में। कंप्लीट जो बॉडी आप देख रहे हैं बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का थर्मोप्लास्टिक का यहाँ पे इस्तेमाल किया गया है। फ्रंट हैंड साइड में आपको दिख जाएगा लोवर्स, जिसकी हेल्प से आप एयर के डायरेक्शन को चेंज कर सकते हैं, अपवर्ड्स एंड डाउनवर्ड्स। दो नॉब्स के साथ में आता है ये कूलर। जो पहला वाला नॉब आप देख रहे हैं इसके हेल्प से आप एयर फ्लो डिसाइड कर सकते हैं। तीन सेटिंग दिया गया है, हाई, मीडियम एंड लो। इसी के साथ साथ साइड में यहाँ पे दिया हुआ है स्विंग का ऑप्शन। बस फर्स्ट ऑप्शन से आप इसको बस कूल एयर प्रोवाइड कर सकते हैं। सेकंड वाले ऑप्शन से स्विंग भी होगा और कूल एयर भी प्रोवाइड होगा आपको। और लास्ट वाला ऑप्शन से सिर्फ और सिर्फ स्विंग देखने को आपको मिल जाएगा। कूलर के बैक एंड साइड में मिल जाएगा नेट, जिसे आप वेरी इजीली कुछ इस तरह से रिमूव भी कर सकते हैं। और इसके अंदर दिया गया है हनीकॉम्ब पैड, जो कि एक लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है। मोस्ट ऑफ द कूलर में हमें हनीकॉम्ब पैड ही अभी के टाइम पे देखने को मिल जाते हैं। इस नेट में आपको तीन छोटे-छोटे और नेट देखने को मिल जाएगा, जिसे सिम्फोनी कहता है आई प्योर टेक्नोलॉजी। बट ये छोटे-छोटे नेट आपकी हवा को कितना प्योर करके दे सकता है इसके बारे में कुछ भी हम नहीं कह सकते। कूलर के बैक एंड साइड में ही दिया गया है वाटर इनलेट का ऑप्शन, जहां से आप पानी को अंदर की ओर डाल सकते हैं। और कूलर के फ्रंट हैंड साइड में आप देख सकते हैं वाटर लेवल इंडिकेटर भी दिया गया है। अनफॉर्चुनेटली इस कूलर में एक डेडिकेटेड आइस ट्रे नहीं दिया गया है, तो यहाँ पे आप बर्फ नहीं डाल सकते, ना ही कूलर के अंदर बर्फ डाल सकते हैं यूजिंग वाटर इनलेट। अगर आप चाहते हैं पूरा बर्फ की तरह ठंडा हवा पाना, ऑन that case आप ठंडा पानी कूलर में डाल सकते हैं। अब वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी को याद दिला दूं, ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है। इस कूलर को हमने परचेस किया है सिर्फ आपको ये बताने के लिए आपको ये कूलर लेना चाहिए या फिर नहीं। तो अगर आप हमारे चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं थोड़ा सा भी, तो मेक श्योर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे क्लिक करके ही इस कूलर को परचेज कीजिएगा। हमारे लिंक से लेंगे तो हमें थोड़ी सी हेल्प होगी और कूलर आपको मिल जाएगी सबसे सस्ते दाम में। अब चलिए बढ़ते हैं आगे। इस कूलर में दिया हुआ है कैस्टर व्हील, जिसके हेल्प से आप इस कूलर को जिस डायरेक्शन पर चाहें वेरी इजीली मूव कर सकते हैं। ठीक कूलर के नीचे ड्रेन आउटलेट भी हमें देखने को मिल जाता है। अगर आप चाहते हैं पानी को बाहर निकालना तो वेरी इजीली यहां से बाहर निकाल सकते हैं। इस कूलर में लगा हुआ है ब्लोवर और ये 170 वाट पावर कैपेसिटी के साथ में आता है। अकॉर्डिंग टू सिम्फनी यहाँ पे आपको 30 फीट का एयर थ्रो रेट देखने को मिल जाएगा, बट हमने इसको पर्सनली टेस्ट किया और according to test result max to max आप 15 से 20 फीट तक ही बढ़िया से ठंडा हवा एंजॉय कर पाओगे। 15 फीट तक तो काफी शानदार ठंडा हवा आता है, 20 फीट तक हवा थोड़ा कम हो जाता है, बट उससे दूर जाते हो तो हवा आपको ना के बराबर देखने को मिलता है। तो अगर आपका रूम 15 से 20 फीट का है देन डेफिनेटली आप इस टावर कूलर के साथ में जा सकते हैं। इस पे काफी बेहतरीन फीचर्स भी दिए गए हैं जो मैं आपको बताना चाहूंगा। सबसे पहली बात, ये इन्वर्टर कंपेटेबिलिटी के साथ में आता है, जो कि इसका एक प्लस पॉइंट है। यहाँ पे S M P S technology दिया गया है, जिसके हेल्प से अगर आपके घर में वोल्टेज की फ्लक्चुएशन काफी ज्यादा होती है तो ऑन डेट केस मोटर पे लोड नहीं पड़ेगा, ऑटोमेटिक कूलर को ये S M P S technology बंद कर देगा। नेक्स्ट फीचर यहाँ पे दिया है डूरा पंप टेक्नोलॉजी। पानी पूरा खत्म हो जाता है तो आपके कूलर के पंप पे बहुत ही ज़्यादा लोड पड़ता है, but with the help of Dura pump technology cooler के पंप पे बिल्कुल भी लोड नहीं पड़ेगा और इस कारण आपका कूलर का जो लाइफ टाइम है वो बढ़ जाएगा। अगर हम इस कूलर की एक ड्रॉबैक की बात करें तो इसका जो केबल है काफ़ी छोटा है, बस 1.8 मीटर का केबल यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो आपको पावर सॉकेट के पास में ही कूलर को रखना पड़ेगा और एल्स आपको एक सेपरेट एक्सटेंशन की जरूरत पड़ सकता है। तो बस यही था आज के इस वीडियो में। अगर आप मुझसे पूछो ओवरऑल ये कूलर मुझे कैसा लगा, मुझे तो पर्सनली काफ़ी बढ़िया लगा और आप भी लेना चाहते हो डेफिनेटली मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा। लेकिन कूलर लेने से पहले एक बात का आप ध्यान दीजिएगा, जब भी कूलर आप इस्तेमाल करते हैं रूम का खिड़की आप खुला रखिएगा या फिर घर में एयर एग्जॉस्ट फैन होना बहुत ही जरूरी है, नहीं तो 2-3 घंटे के बाद कूलर जो है ठंडा के बजाय आपको गर्मी वाली फीलिंग देगा। तो बस यही था आज के इस वीडियो में। उम्मीद करता हूँ आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा, तो लाइक जरूर कीजिएगा। कूलर को लेना चाहते हैं मेक श्योर हमारे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे क्लिक करके ही बाई कीजिएगा। हमारे लिंक से लेंगे तो हमें थोड़ी सी हेल्प होगी और कूलर आपको मिल जाएगी सबसे सस्ते दाम में। चैनल वीडियो पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब जरूर करें और जाते जाते घंटे को दबा दीजिए। Thanks for watching.